हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं ऐसे तीन नीश आइडियाज़ blogging के लिए जो कि एवरग्रीन रहेंगे अगर आप adsense से अर्निंग करना चाहते हैं। तो गाइज ये नीश आइडियाज़ ऐसे हैं जिस पे कि आप कभी भी काम करें, कभी भी आप इस पे देखें, ट्रेंडिंग में बहुत सारी चीज़ें रहती हैं। तो ये तीन नीश आइडियाज़ मैं बताने वाला हूं जिनको कि आप अपना सकते हैं, इन पे adsense से अर्निंग कर सकते हैं और स्पॉन्सरशिप्स में भी अच्छा यहाँ पे आपको प्रॉफिट मिल सकता है। तो गाइज़ ये तीन नीश आइडियाज़ मैं आपको बताने वाला हूँ जिन पे कि आप काम कर सकते हैं। पूरा प्रैक्टिकल वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा अपने लैपटॉप पे कि कैसे ये नीशेज़ में बहुत ज़्यादा लाइक आपके लिए पोटेंशियल है और इसमें लोग हमेशा कुछ ना कुछ सर्च करते रहते हैं। तो सारी चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे। उससे पहले अगर आप सब चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं, तो चैनल को Subscribe कर दीजिए, वीडियो को लाइक करके आप बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं जिससे कि मैं जो फ्यूचर में वीडियोस बनाऊँ उनके नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिल पाए। तो दोस्तों चलिए चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर, आपको दिखाते हैं कौन से ये तीन नीश आइडियाज़ हैं। आप में से बहुत सारे लोग इन नीश आइडियाज़ के बारे में ऑलरेडी जानते होंगे, बट मैं कुछ प्रैक्टिकल्स के साथ, कुछ अपने एक्सपीरियंसेस के साथ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि ये नीश आइडियाज़ कैसे आपके लिए मतलब बेस्ट साबित हो सकते हैं। इवन एवरग्रीन मैं बोल रहा हूँ, एवरग्रीन नीश की बात कर रहा हूँ। आर्टिकल्स एवरग्रीन नहीं हो सकते। आर्टिकल्स कई बार न्यूज़ आर्टिकल्स भी आपको डालने पड़ेंगे, कई बार आप यहाँ पे जो रेगुलर आर्टिकल्स हैं उनको भी पब्लिश कर सकते हैं। तो चलिए पूरा प्रैक्टिकलिटी में देखेंगे, जानेंगे, समझेंगे कौन से नीशेज हैं, कैसे आप ऑप्ट कर सकते हैं, किस बिना पे मैं इनको एवरग्रीन या फिर बेस्ट प्रॉफिटेबल नीशेज आप सबके लिए बता रहा हूँ। दोस्तों हम सब आ गए अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे और आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा कि सबसे पहले नीशेज बताने से पहले मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ कि जो नीश मैं आपको बताने जा रहा हूँ इन नीशेस के बारे में आपको पता है ऑलरेडी, बहुत सारे लोग इस नीश के बारे में जानते हैं, बट मैं जो अपने पर्सपेक्टिव से आपको चीज़ें बताना चाह रहा हूँ, तो अभी मैं जो आपको यहाँ पे दिखाऊंगा पहले आप वो ध्यान से देखिए, देन उसके बाद आपको नीशेस के बारे में बताते हैं और उसको कैसे हम ब्रेक डाउन करते हैं आगे और कैसे इसमें आप ज़्यादा रेवेन्यू, ज़्यादा ट्रैफिक और आप अगर blogging स्टार्ट करना चाहते हैं तो ये आपके लिए बेस्ट नीशेस हो सकते हैं। अभी भी ये नीशेस काम करते हैं और कैसे मैं आपको सारी चीज़ें दिखाने वाला हूँ। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पे हम ओपन करेंगे गूगल ट्रेंड्स। जैसे कि आप सबको पता है गूगल ट्रेंड्स पे हमको लेटेस्ट जो गूगल पे सर्चेज होते हैं या फिर जो भी चीज़ें ट्रेंड हो रही हैं इंटरनेट पे, स्पेशली गूगल पे ही, क्योंकि हम गूगल के लिए काम कर रहे हैं, राइट। हम ब्लॉग बनाएंगे तो गूगल पे हम उस पर काम करेंगे। अभी आप देखिए मैंने सिंपल गूगल ट्रेंड्स का डेटा खोला है, राइट, ये वेबसाइट ओपन की है। यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले मुझे ये गूगल ट्रेंड खुद ही बता रहा है कि भाई देखो यहाँ पे टेलर स्विफ्ट, यहाँ पे वर्ल्ड कप, यहाँ पे फुटबॉल। तो गाइज अब मैं चलिए आपको एक रिसेंट सर्चेज दिखा देता हूँ। Recent trending sports, Manchester United, PSG, Deepak Chahar, IBPS, ठीक है। अब चलिए मोर पे क्लिक करके आपको थोड़ा सा दिखा देते हैं। डेली सर्च टर्म्स, ये इंडिया की बात कर रहा हूँ। Sports, Manchester United, again sports, PSG, right, ये भी ऑब्वियसली स्पोर्ट्स, राइट। उसके बाद दीपक चहर स्पोर्ट्स, IBPS, ये तो थोड़ा सा गवर्नमेंट एग्जाम की तरफ आ जाता है। रविचंद्रन अश्विन, उसके बाद ये आप देखो यहाँ पे Bayern Munich, right, news today, काइली रिटन हाउस, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे आप जितने भी देखेंगे आपको तीन चीज़ें मिलेंगी। सबसे पहली आपको स्पोर्ट्स, दूसरा आपका बॉलीवुड या टॉलीवुड या हॉलीवुड जो भी, तीसरा आपका हो जाता है यहाँ पे जो मैंने बताया पॉलिटिक्स। अभी पॉलिटिक्स आपने यहाँ पे देखा नहीं है क्योंकि अभी रिसेंटली लो पॉलिटिक्स भी आ गया, नरेंद्र मोदी, उसके बाद चंद्र ग्रहण, राइट। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेजरली जो सर्च टर्म्स आ रही हैं आपके सामने, ये डेली सर्च टर्म है। चलिए हम थोड़ा सा रियल टाइम सर्च ट्रेंड्स आपको दिखा दें कि लाइक पास्ट 24 आवर्स में क्या सर्च हुए हैं। चेल्सी फुटबॉल कप के बारे में लोगों ने सर्च किया, पास्ट 24 में जे कर्व एकदम से सटाक से ऊपर गया कर्व, ठीक है। अगर हम इसको एक्सपेंड करते हैं तो यहाँ पे आपको इसके बारे में डेटा दिख जाएगा कि कोई नहीं सर्च कर रहा था, अचानक से सटाक से डेटा ऊपर गया। चेल्सी फुटबॉल क्लब या फिर जो भी लोग सर्च कर रहे हैं। सर्च इंटरेस्ट न्यूज़ आर्टिकल, यहाँ पे ये जो ये देख रहे हो ना, ये न्यूज़ आर्टिकल है। ये सर्च इंटरेस्ट मतलब लोग यहाँ पे सर्च कर रहे हैं, ब्लू का मतलब। और कौन से आर्टिकल, कौन सी वेबसाइट्स यहाँ पे रैंक कर रही है वो आप देख सकते हो। The Sun, the Guardian, right, the Independent, Evening Standard, News 18, Telegraph, right. तो ये कुछ साइट्स हैं जो यहाँ पे रैंक कर रही हैं। अब मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे टी ट्वेंटी, ये भी अगेन स्पोर्ट्स में आ गया। यहाँ पे जी न्यूज़ रैंक कर रहा है तीन आवर्स अगो, राइट। ये देख लीजिए सर्च, जो सर्च इंटेंट है लोगों का, सर्च इंटरेस्ट है, राइट। तो यहाँ पे मैं क्या बताना चाह रहा हूँ, रिलेटेड क्वेरीज ये हैं, इस टाइप की क्वेरीज लोग सर्च कर रहे हैं इंटरनेट पे। तो मैं आपको कहना चाह रहा हूँ कि अगर आपको adsense से ही रेवेन्यू कमाना है तो आप उन नीशेस पे काम करें जिस पे ऑलरेडी सर्चेज होते हैं, राइट। अब यहाँ पे आप सब सोच रहे होंगे कि यहाँ पे आ, बहुत सारी सिर्फ न्यूज़ वेबसाइट ही रैंक कर रही है, हम सब कैसे करेंगे। तो मैं आपको बताऊँ, इसमें अगर आप जब एक्सप्लोर करेंगे ना, तो मैंने बहुत सारी ऐसी नई वेबसाइट्स भी देखी हैं जो वहाँ पे रैंक कर रही हैं। अब गूगल अपने बेसिस पे लाइक जो भी ऐसी साइट होती है जिसकी अथॉरिटी अच्छी है, एकदम से नई साइट को तो वो रैंक नहीं करेगा। बट स्टिल आपको अगर नए आइडियाज़ लेने हैं कि भाई किस ब्लॉग टॉपिक पे अपन ब्लॉग स्टार्ट कर सकते हैं या फिर कहाँ से हम ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं, है ना, adsense के थ्रू, तो ये कुछ ऐसे नीशेज़ हैं जिसमें एवरग्रीन कंटेंट जाता रहता है, लोग इसके बारे में सर्च करते रहते हैं। आपको गूगल ट्रेंड्स में जाना है, इंडिया में काम करना तो इंडिया में कर लो। अगर आप यूएस को टारगेट करके काम करते हैं, चलिए अपन यूएस यहाँ पे डालते हैं, यूनाइटेड स्टेट्स, तो यहाँ पे सीपीसी बहुत अच्छा मिलता है। सीपीसी होता है कॉस्ट पर क्लिक, एक एक क्लिक का आपको बहुत अच्छा रेवेन्यू मिल जाता है। तो ये बाहर के लोग सर्च कर रहे हैं तो इसको आप इंटरनेशनल ऑडियंस यहाँ से ग्रैब कर सकते हैं। सी मतलब यहाँ से आप रियल टाइम सर्च ट्रेंड्स देख रहे हैं, है ना। तो एप्पल वॉच, जो जो आपको लगता है ये एक, या तो आप एक जन जेनरिक न्यूज़ वेबसाइट बना सकते हैं, या फिर आप स्पोर्ट्स, चलिए आपको दिखा देते हैं किस टाइप की साइट्स आपको बनानी है। सबसे पहली तो आपको सेलिब्रिटी न्यूज़ वेबसाइट बनानी है। सेलिब्रिटी न्यूज़ वेबसाइट में आप क्या क्या पब्लिश कर सकते हैं, celebrity daily updates, celebrity like अभी जैसे बिग बॉस आ रहा है, राइट, उसमें डेली क्या अपडेट्स होते हैं, क्या चल रहा है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप इस टाइप के ब्लॉग वेबसाइट्स बना सकते हैं, इस टाइप के आप वीडियोस बना सकते हैं अगर आप यूट्यूब पे काम कर रहे हैं, है ना। बट टेक्स्ट बेस्ड कंटेंट बनाना काफ़ी ईजी हो जाता है, तो इसलिए आप सेलिब्रिटी डेली अपडेट्स पे ब्लॉग्स लिख सकते हैं। दूसरा उनके गॉसिप्स, लाइक आप टीवी सीरियल्स देखते होंगे, है ना, या फिर कोई जो एक्टर एक्ट्रेसेस हैं उनके डेली बेसिस पे वो कुछ ना कुछ कोट करते रहते हैं, या फिर कोई पोस्ट डाल दिया जो बहुत अजीब सा है, जो बड़ी बड़ी वेबसाइट्स फॉलो करती हैं। जैसे बड़ी बड़ी वेबसाइट्स में आपको आता है पिंक विला, पिंक विला है ना, ये काफ़ी बड़ी साइट है। अगर बॉलीवुड न्यूज़ के बारे में आप जानना चाहते हैं या फिर बॉलीवुड न्यूज़ के बारे में आप कुछ लिखना चाहते हैं या फिर कुछ करना चाहते हैं, तो आप देखिए यहाँ पे एक एक घंटे पे पोस्ट ये पब्लिश कर रहे हैं। उसके बाद आप यहाँ पे देखो, मतलब दिन भर में मोर देन 10 से 20 पोस्ट तो ये पब्लिश करते हैं। तो अब क्या आपको लगता है इनकी साइट पे कितना ट्रैफिक आता होगा, चलिए आपको दिखा देते हैं। सीधे मैंने ये पोस्ट पे क्लिक किया और मैं इनकी साइट पे गया और ये मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी तो ये टेक में भी घुस गए हैं, फैशन में भी घुस गए हैं, लाइफस्टाइल, टीवी, एंटरटेनमेंट, है ना। जब एक चीज़ को उन्होंने 40 मिलियन ट्रैफिक से सट से गिरे, अभी 30 मिलियन मंथली ट्रैफिक इनके पास आ रहा है पिंक विला। और ये क्या सिर्फ सेलिब्रिटी न्यूज़ के बारे में बताते हैं। और क्या आपको लगता है कि ये कमाते नहीं होंगे? ये भर भर के बहुत अच्छा पैसा कमाते हैं, है ना। आप थोड़ा सा मोर में देख लेते हैं कि मोर में ये क्या कर रहे हैं। तो जैसे आप इनके मोर में जाओगे तो स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स, पॉलिटिक्स, बॉलीवुड, तीन ही चीज़ें भाई, तीन ही चीज़ में ही बहुत अच्छा ट्रैफिक आता है, राइट। आप देख लो यहाँ पे सारी चीज़ें, ये वीडियोज़ हैं और ये अपने यूट्यूब चैनल की वीडियोस मेरे ख्याल से यहाँ पे एम्बेड एम्बेड कर रखी होगी कुछ तो भी। तो ये वो वीडियो नहीं थी, वो यहाँ पे एक पोस्ट थी। आप देख सकते हो 17 नवंबर को उन्होंने पोस्ट पब्लिश की कि Amul's latest atmosphere doodle illustration concern over increasing air pollution in India. बत्तीस हज़ार लोगों ने देख लिया, राइट। तो इसी तरीके से क्या आप भी पोस्ट क्रिएट नहीं कर सकते? बहुत ईजी है ये सब करना, राइट। मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आपको एक आइडिया लग जाए कि किस टाइप के पोस्ट्स पे ज़्यादा ट्रैफिक आता है। जैसे मैंने पिंक विला पे दिखाया कि यहाँ पे 40 मिलियन से लेके 30 मिलियन का मंथली ट्रैफिक है, राइट। और यहाँ पे आप देख सकते हो मेजोरिटी ऑफ ट्रैफिक इंडिया से है, उसके बाद यूनाइटेड स्टेट्स। तो दो कंट्रियाँ ऐसी जहाँ से बहुत अच्छा पैसा बनाते हैं adsense से। उसके बाद ब्रांड कोलैबोरेशंस, बहुत सारे तरीके होते हैं जहाँ से अच्छा रेवेन्यू बना सकते हैं। जैसे ये हर चीज़ पब्लिश करते हैं, celebrity daily update, gossip, celebrity की बायोग्राफीज़, है ना, नेटवर्थ ऑफ सेलिब्रिटीज़, इस टाइप के पोस्ट ये पब्लिश करते हैं। करंट लाइव शो अपडेट्स, जैसे बिग बॉस के बारे में मैंने बताया, टीवी शोज़ हो गए, है ना, तो इस टाइप से चीज़ें भी ये पब्लिश करते रहते हैं अपने वेबसाइट पे, अपने ब्लॉग पे। तो यहाँ पे आप सबके पास भी एक अपॉर्चुनिटी है कि अगर क्या आप सब भी एक कोई बड़ा ब्रांड नहीं बना सकते पिंक विला जैसा, बिल्कुल बना सकते हो, है ना। सिर्फ ये एक वेबसाइट तो है, ये एक ब्लॉग तो है और इसमें कुछ एक्स्ट्रा है। तो गाइज आप सब भी इस निश में काम स्टार्ट कर सकते हो और काफ़ी अच्छा रेवेन्यू यहाँ से बना सकते हो। सेलिब्रिटी न्यूज़ वेबसाइट एवरग्रीन रहेगी, जब तक लोग हैं इस धरती पे वो सब सेलिब्रिटीज़ को फॉलो करेंगे। अगर लाइक बॉलीवुड या टॉलीवुड में कमी आती है तो लोग सोशल मीडिया पे सेलिब्रिटीज़ बने हुए हैं, लाइक इन्फ्लुएंसर्स हो गए, लोग उनको फॉलो करते हैं, उनके बारे में जानना चाहते हैं, तो उनके बारे में भी वो इंटरनेट पे सर्च करते रहेंगे। तो ये एक एवरग्रीन निश है जो कि लॉन्ग टर्म में आपको काफ़ी अच्छा रेवेन्यू और यहाँ पे पोटेंशियल दे सकता है। ठीक है गाइस, अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको स्पोर्ट्स न्यूज़ के बारे में जैसे मैंने बताया कि दूसरा आपका नीश हो सकता है स्पोर्ट्स की न्यूज़ वेबसाइट। अब इसमें आप क्या डाल सकते हो, एवरीथिंग अबाउट स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स से रिलेटेड हर एक चीज़ आप कवर कर सकते हो। अब स्पोर्ट्स से रिलेटेड सबसे बड़ी वेबसाइट है, अगर मैं यहाँ पे कोई सर्च करता हूँ सपोज, um, लेटेस्ट स्पोर्ट्स न्यूज़, तो मैंने यहाँ पे एक कीवर्ड सर्च किया लेटेस्ट स्पोर्ट्स न्यूज़। तो सबसे पहले आप देख रहे हो टाइम्स ऑफ इंडिया आ रहा है, इंडिया टुडे आ रहा है। उसके बाद अब ये जो बड़े-बड़े ब्रांड्स हैं इन्होंने भी क्या कर दिया है, इन सब ने भी अपना एक स्पोर्ट्स का डोमेन बना दिया, like sports dot N D T V. मैं यहाँ पे ओपन करके दिखा देता हूँ, sports dot N D T V, right, latest sports news, सब कुछ पूरा का पूरा इन्होंने स्पोर्ट्स ही बना दिया इसको, एन डी टी वी स्पोर्ट्स। ये एक बड़ी वेबसाइट है। तो क्या यहाँ पे आपके लिए अपॉर्चुनिटी नहीं है? यहाँ पे आपके पास बहुत भर भर की अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पे आप इन वेबसाइट से आइडिया ले सकते हो और इस टाइप से कंटेंट क्रिएट करके डाल सकते हो। आपको क्या लगता है ये कैसे कमाते हैं? अब यहाँ पे सीधे इन्होंने एक पॉपअप डाल दिया कि आपको अगर फेवरेट अलर्ट्स, ये पुश नोटिफिकेशन है, आपको जिस भी कंट्री के बारे में क्रिकेट मैच से रिलेटेड अपडेट्स चाहिए आप उस पर क्लिक करके अलाउ कर दो, बट मुझे अभी नहीं चाहिए, तो ये पुश नोटिफिकेशन से आप कर सकते हैं। उसके बाद मैंने ऐड ब्लॉक कर रखी है, तो ऐड ब्लॉकर लगा रखा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 10 एड्स तो इनके यहाँ पे थी, तो adsense से ही कमाते हैं। दूसरा है यहाँ पे आपको जो आप देख सकते हो कि ब्रांड कोलैबोरेशंस में मिलता है, लाइक वीडियोस भी यहाँ से ये पुश कर रहे हैं। अब ये नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे इनका ब्रांड कोलैबोरेशन है जियो सावन के साथ। उसके बाद तबूला की ऐड चल रही है, राइट, तबूला की ऐड ब्लॉक नहीं हुई। उसके बाद तबूला नेटिव एड प्लेटफॉर्म है, तो ये adsense से भी कमाते हैं, तबूला से भी कमाते हैं।
उसके बाद फिर आप नीचे नीचे स्क्रॉल करते जाओगे तो आप देखते जाओ कि ये स्पॉन्सर्ड ऐड किस चीज़ की है। तो जैसे मैंने इस पर क्लिक किया, ये तबूला की ऐड है, राइट। तो एक प्लेटफॉर्म से नहीं है, डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग प्लेटफॉर्म से अर्निंग करते हैं। तो ये आपके पास भी एक अपॉर्चुनिटी है। तो गाइज़ यहाँ पे भी आप इन वेबसाइट से आइडिया ले सकते हो, फुटबॉल, फार्मूला वन, टेनिस, जो भी आपको चाहिए, बॉक्सिंग, जो डिफरेंट डिफरेंट स्पोर्ट्स के निशेज़ हैं जिसमें कि आप चाहें उसको पकड़ सकते हैं। क्योंकि आप यहाँ पे देखो हर पहली चीज़ स्पोर्ट्स, दूसरी न्यूज़, तीसरी हॉलीवुड बॉलीवुड, तो इसके अलावा और कुछ नहीं है। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे आप क्या क्या कवर कर सकते हो, everything about sports, cover international news for high CPC. आप अगर इंटरनेशनल न्यूज़ को कवर करोगे स्पोर्ट्स रिलेटेड जिसकी ऑडियंस बहुत ज़्यादा है, तो आपके चांसेस हैं कि आपको यहाँ पे ज़्यादा सीपीसी के चांसेस मिल सकते हैं। आपको एक एक क्लिक के बहुत अच्छे डॉलर्स आप इजीली बना सकते हो। एक एक क्लिक के पचास से सौ सौ डॉलर भी मिलते हैं कई बार। तीसरा, यहाँ पे आप प्लेयर्स की बायोग्राफीज लिख सकते हैं जैसे मैंने बताया। फोर्थ, यहाँ पे आप नेटवर्थ कवर कर सकते हैं। इस टाइप के पोस्ट लोग बहुत ज़्यादा सर्च करते हैं। अब चलिए मैं एक आपको नेटवर्थ की पोस्ट दिखाता हूँ। अगर मैं यहाँ पे सर्च सर्च करता हूँ net worth of Virat Kohli या रोनाल्डो, मैंने सर्च कर लिया, यहाँ पे आ गया पहली पोस्ट, है ना। तो मार्का डॉट कॉम एक वेबसाइट है, मैं इस पर जाता हूँ और यहाँ पे चेक करता हूँ कि इनकी नेटवर्थ कितनी है। तो इस टाइप के पोस्ट के भी बहुत ज़्यादा सर्चेज होते हैं इंटरनेट पे, है ना। चलिए मैं एक्सेप्ट कर देता हूँ कुकीज़ इनकी, और आप देख सकते हो किस टाइप से इन्होंने पोस्ट लिखी हुई है, एकदम सिंपल सोबर, है ना। इस वेबसाइट का ट्रैफिक मैं आपको बताता हूँ। तो इस वेबसाइट पे 200 से 300 मिलियन मंथली विजिट्स हैं, है ना। तो ये पूरी की पूरी आप देख सकते हो स्पोर्ट्स रिलेटेड साइट है जिस पे कि 200 से 300 मिलियन मंथली विजिटर्स हैं और सारे के सारे मेजरली स्पेन से हैं। अगर भाई रोनाल्डो की कोई वर्थ चेक करेगा तो भाई स्पेन से ज़्यादा लोग चेक कर रहे हैं। मे बी ये ओवरऑल साइट का ट्रैफिक मैं आपको बता रहा हूँ, बट स्पेन से ज़्यादा लोग आते हैं। मे बी ये स्पेन में ज़्यादा पॉपुलर वेबसाइट है। मैक्सिको से फोर परसेंट, यू एस से तीन परसेंट, राइट। तो इसी तरीके से आपको भी अपनी एक साइट स्टार्ट करनी है जो इस नीश में हो, जिसमें कि आप अच्छा खासा रिजल्ट निकाल के ला पाएँ। तो मैं आपको बता दूं, क्योंकि ये एक न्यूज़ वेबसाइट है तो इसमें चांसेस ज़्यादा हैं कि आपको इंस्टेंटली बहुत सारा ट्रैफिक भी आ सकता है और एकदम से ट्रैफिक जा भी सकता है। तो यहाँ पे आपको दोनों चांसेस बनते हैं, क्योंकि न्यूज़ में जो भी चीज़ें ट्रेंड कर रही हैं, अगर आप उसके ऊपर कंटेंट बना रहे हो तो लोग आपकी साइट पे आएंगे, विजिट करेंगे। अगर आप उस टाइप का कंटेंट नहीं बना रहे हो तो लोग आपकी साइट पे विजिट नहीं करेंगे, मे बी गूगल उसको डिस्प्ले ही नहीं करेगा, तो आपको ट्रैफिक ही नहीं आएगा, राइट। अब जैसे मैंने पहले वाले में बताया था, अगर आप सेलिब्रिटी में काम कर रहे हैं, सेलिब्रिटी नीश में, तो आप इसको AdSense, Amazon affiliate, stock brokerage की प्रमोशंस कर सकते हो। लाइक आप जो बड़े बड़े स्टॉक ब्रोकरेज प्लेटफॉर्म से, लाइक अपस्टॉक्स हो गया, ग्रो हो गया, है ना, इन सब के प्रमोशंस कर सकते हो। तो इसमें क्या होगा कि आपको रेफरल का भी कुछ परसेंट कमीशन मिलता है, लाइक एक साइन अप पे चार सौ से पाँच सौ रुपये मिलता है। तो यहाँ पे आप लोगों को कन्विंस कर सकते हो कि they should go and buy और they should go and start their stock trading like with your link. तो यहाँ पे आपको अफिलिएट कमीशन यहाँ से मिल जाएगी। उसके बाद आप मूवीज़ और सॉन्ग्स के प्रमोशन कर सकते हो अगर आप सेलिब्रिटी न्यूज़ में काम कर रहे हो। ठीक है गाइस, स्पोर्ट्स न्यूज़ में अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप नेटवर्थ वाला मैंने बता दिया, गेम के रिजल्ट्स डिस्प्ले कर सकते हो। मोनेटाइजेशन आप यहाँ पे कैसे करोगे, adsense तो है ही, stock brokerage promotions, app referrals like Dream Eleven, M P L, Paytm games, आप इन सभी ऐप्स को प्रमोट कर सकते हो अपनी वेबसाइट पे। इनके पर रेफरल डाउनलोड पे कुछ ना कुछ परसेंट कमीशन और कुछ बेनिफिट्स आपको यहाँ पे मिलता है। तो ये चीज़ आप यहाँ से मोनेटाइज कर सकते हो। अब गाइस थर्ड नीश को एक्सप्लोर करने से पहले या फिर इसके बारे में बताने से पहले कि आप इसमें क्या कर सकते हो, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप सब अपनी वेबसाइट स्टार्ट करने की सोच रहे हैं, क्योंकि जब मैं ये नीशेस के बारे में बता रहा हूँ तो आप कुछ लोगों के मन में आता है कि हमें वेबसाइट स्टार्ट करनी है, तो इसके लिए एक बहुत अच्छी होस्टिंग चाहिए जिसपे कि आप अपनी साइट को होस्ट कर सकते हो, जहां से अपनी आप वेबसाइट स्टार्ट कर सकते हो। तो दोस्तों मैं आपको एक होस्टिंग वेबसाइट रिकमेंड करना चाहता हूं जिसका नाम है Hostinger डॉट इन। यहाँ से आप अपनी वेबसाइट क्रिएट कर सकते हैं, मतलब यहाँ से आप होस्टिंग परचेज करके अपनी वेबसाइट का डेवलपमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने बोला यहाँ पे ब्लैक फ्राइडे सेल चालू हो गई है और ब्लैक फ्राइडे पे आप सभी को पता है कि भयंकर डिस्काउंट्स आपको यहाँ पे मिलते हैं। तो Hostinger आपको 70% तक डिस्काउंट दे रहा है, जिसमें कि अगर आपको one thirty nine rupees per month में होस्टिंग मिल जाएगी, जिसमें कि web hosting plus free domain आपको मिल जाएगा। अभी मैं आपको ये भी बता दूं कि इसके क्या बेनिफिट्स हैं, थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा कि अगर आप जब इनके कोई भी प्लान चूज़ करते हैं जो भी आपको बेस्ट लगे, क्योंकि ब्लैक फ्राइडे है, तो आप इनका जो प्रीमियम वेब होस्टिंग प्लान है जो कि आपको one thirty nine rupees per month में मिल रहा है, इसको आप चूज़ कर सकते हैं। इसमें आपको हंड्रेड वेबसाइट्स मिलती हैं होस्ट करने के लिए, अप टू आप हंड्रेड जी बी तक एस एस डी स्टोरेज मिल रहा है। तो मैं आपको बता दूँ यहाँ पे एस एस डी है तो इससे आपकी जो साइट की स्पीड रहेगी वो काफ़ी सही रहेगी। Up to like twenty five thousand monthly visitors तक ये प्लान सपोर्ट करता है। फ्री ईमेल, फ्री एसएसएल, आपको फ्री डोमेन भी मिलता है अगर आप एक साल से ज़्यादा के लिए होस्टिंग परचेस कर रहे हैं। आपको यहाँ पे फ्री एसएसएल भी मिलता है जब आप एक साल या फिर उससे ज़्यादा के लिए होस्टिंग परचेस करते हैं। आपको यहाँ पे अनलिमिटेड बैंडविड्थ मिल रही है, मैनेज वर्डप्रेस, उसके बाद WordPress acceleration, thirty days money back guarantee. सबसे बेस्ट तो ये है कि अगर आपको इनकी सर्विसेज अच्छी नहीं लगती हैं किसी भी कारण से तो आप थर्टी डेज़ में अपना पैसा इनसे वापस मांग सकते हो, लेकिन मुझे पता है इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अनलिमिटेड डेटाबेस आपको यहाँ पे मिलता है, G I T access, S S S access भी आपको यहाँ पे मिल जाता है, जिसको अपन सर्च कंसोल एक्सेस भी बोलते हैं। तो सिंपल आप देख सकते हैं, ईजी टू सेटअप है, आप इजीली अपनी साइट Hostinger के साथ with some click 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 करके अपनी साइट को अप एंड रनिंग कर सकते हैं। और Hostinger की परफॉर्मेंस और स्पीड तो काफ़ी सही रहती है, क्योंकि मैं भी अपनी बहुत सारी साइट्स पे Hostinger की ही होस्टिंग यूज़ कर रहा हूँ और इनकी साइट लाइक 99% अप टाइम आपको यहाँ पे मिल जाता है। वर्डप्रेस आप ईजिली लाइक वन क्लिक के साथ इंस्टॉल कर सकते हैं यहाँ पे और वर्डप्रेस पे अपनी साइट को क्रिएट कर सकते हैं। Twenty four into seven into three sixty five chat support आपको यहाँ पे मिलता है, जबकि आपको कोई इशू रहता है कि लाइक आपकी साइट में कोई आपको प्रॉब्लम आ रही है आपकी होस्टिंग में, तो आप इनसे चैट करके उसको फिक्स भी करवा सकते हैं।
अब जैसे कि यहाँ पे बोल रहे हैं कि भाई माइक्रो टू लार्ज स्केल अपनी साइट को बढ़ा सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया जब आपकी वेबसाइट ग्रो करती है तो आपका रेवेन्यू भी बढ़ता है, तो उसी तरीके से ट्रैफिक बढ़ाइए, रेवेन्यू बढ़ाइए। और यहाँ पे ईजी टू यूज़ इनका कंट्रोल पैनल है, आप ईजिली अपने जो इनका डैशबोर्ड मिलेगा Hostinger से आपको, यहीं से आप सारा कुछ मैनेज कर पाएंगे। अपनी वेबसाइट पे प्लगइन्स इंस्टॉल कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं और सारी चीज़ें आप यहीं से कर पाएंगे। और जैसे मैंने बताया thirty days money back guarantee तो यहाँ पे है ही, तो आप चेकआउट कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी है, उस पर क्लिक करके आप होस्टिंग को परचेज कर लीजिए और एक coupon code यूज़ कर सकते हैं Tryootech, जिसपे कि आपको और एक्स्ट्रा discount मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको एक बोनस देना चाहता हूँ। बोनस की लाइक अगर आप एक साल या फिर उससे ज़्यादा के लिए होस्टिंग परचेज कर रहे हैं मेरी एफिलिएट लिंक पे क्लिक करके, तो मैं आपको हमारा एक प्रोग्राम है blogging मास्टर्स प्रोग्राम, और आपको थीम वर्थ $149 की थीम वो सब मैं आपको फ्री में देने वाला हूँ। बस आपको करना क्या है, आपको होस्टिंग की जो परचेज हुई जो रिसिप्ट है वो आपको मुझे मेरे ईमेल में भेजना है। ईमेल मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस ईमेल आईडी पे सिर्फ आपको जो अपनी रिसिप्ट है वो भेजनी है। मैं उसको चेक करके फिर आपको जो आपके डिलीवरेबल है आपको प्रोग्राम के अंदर Enroll करा दूंगा और आपको जो बोनस है वो आपको डिलीवर कर दूंगा। तो ये बोनस सिर्फ हमारे चैनल पे है अभी के लिए, आप सभी के लिए। तो जब भी आप Hostinger से होस्टिंग परचेस कर रहे हैं मेरी एफिलिएट लिंक यूज़ करिए और आपको जो बोनस है वो आपको ईमेल पे डिलीवर हो जाएगा। तो ये कुछ बेनिफिट्स हैं मेरी तरफ से आप सभी के लिए। तो गाइस चलिए चलते हैं अपने video में वापस, आपको बताते हैं। जैसे हमने बताया कि ये तीन निशेज हैं जिन पे कि आपको एवरग्रीन वॉल्यूम में ट्रैफिक मिलेगा, मतलब भर भर के ट्रैफिक मिलेगा। अब थोड़ा सा पॉलिटिकल न्यूज़ वेबसाइट के बारे में बात कर लेते हैं। अगर आप एक पॉलिटिकल न्यूज़ वेबसाइट बना रहे हैं तो यहाँ पे क्या कवर कर सकते हैं, पॉलिटिकल न्यूज़, बायोग्राफीज, मोनेटाइजेशन। अब आपको अगर जानना है कि इस टाइप की साइट्स किस तरीके से दिखते हैं या फिर कौन से साइट्स होती हैं, तो सिंपल एक साइट है स्क्रॉल, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। तो आप स्क्रॉल डॉट इन पे जाके चेक कर सकते हैं। बेसिकली ये पॉलिटिकल एंड न्यूज़ कवर करते हैं, स्क्रॉल डॉट इन, राइट। तो आपको अगर कोई आइडिया निकालना है कि लाइक ये कैसे अर्निंग करते हैं या फिर क्या करते हैं, इनका मॉडल क्या है रेवेन्यू का, तो यहाँ पे आप स्क्रॉल डॉट इन पे आइए। तो यहाँ पे आप पूरी साइट को चेक कर सकते हैं। ये मेजरली पॉलिटिक्स, अभी तो सब कुछ कवर करने लग गए। बेसिकली ये ज़्यादातर पॉलिटिक्स कवर करते थे, अभी तो सब कुछ कवर हो रहा है। तो यहाँ से आप एक आइडिया लगा सकते हैं कि अगर आप सब भी पॉलिटिकल न्यूज़ में जाते हैं, उसमें एक वेबसाइट स्टार्ट करते हैं, तो कैसे आप यहाँ से मोनेटाइज कर सकते हैं। सबसे पहला तो एक कंट्रीब्यूट लेते हैं, लाइक कॉन्ट्रीब्यूशंस, डोनेशंस ले रहे हैं। तो इस वेबसाइट पे अगर आप जाएंगे तो आप यहाँ पे स्क्रॉल ग्राउंड रिपोर्टिंग फंड, जो कि इनके जो लोग हैं जो मेहनत करते हैं आप सबके लिए न्यूज़ क्रिएट करते हैं, उनके लिए आप यहाँ पे कंट्रीब्यूट भी कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको सब कुछ भरना है, कंट्रीब्यूट करना है। तो इस तरीके से ये अर्निंग कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे adsense की ऐड लगा के अर्निंग कर रहे हैं। तो चलिए आपको दिखा देते हैं कि इनके पास ट्रैफिक कितना आता है। तो महीने का इनके पास आराम से सात से आठ मिलियन, अभी तो छः से सात मिलियन ट्रैफिक आ रहा है ऑर्गेनिकली विजिट्स ओवर टाइम। और मेजरली ट्रैफिक इंडिया से आता है, फिर यूएस, यूके, कनाडा, जो कि यहाँ पे टीयर वन कंट्रीज़ हैं, वहाँ से भी ट्रैफिक इनको आ रहा है।
तो गाइज़ आप यहाँ पे देख सकते हो कितना क्लीन वेबसाइट इन्होंने बना रखा है और सिंपल न्यूज़ कवर करते हैं अपनी साइट पे और कुछ एवरग्रीन कंटेंट भी लाइक आप देख सकते हैं जो मैंने आपके सामने खोला है, ये एवरग्रीन कंटेंट है। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने पॉलिटिक्स कीवर्ड इनकी साइट पे आके सर्च किया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि लाइक तेरह मिनट पहले, आठ घंटे पहले, है ना। तो यहाँ पे जितनी भी पॉलिटिकल न्यूज़ है वो भी एक यहाँ पे कवर करते रहते हैं और इंटरनेशनल न्यूज़ भी ये कवर करते हैं। तो गाइज़ यहाँ से आप आइडिया लगा सकते हो कि किस टाइप के न्यूज़ ये कवर कर रहे हैं और इस टाइप का अगर आपको भी स्टार्ट करना है तो आप यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हो, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको दिखाया गूगल ट्रेंड्स पे, तो यहाँ पे पॉलिटिक्स का भी काफ़ी स्कोप रहता है। तो दोस्तों अगर आपको यहाँ पे थोड़ा सा और एडवांस जाना है तो आप यहाँ पे कुछ डेली सर्च टर्म पे जाके देख सकते हैं कि भाई पॉलिटिक्स में लोग क्या सर्च कर रहे हैं। तो आप इवन अगर जैसे मैं आपको बताऊं यहाँ पे अगर पॉलिटिक्स की बात करें, जैसे ये कमला हैरिस के बारे में अगर कोई सर्चेज होते हैं, लाइक यहाँ पे आप देख सकते हो यूएस में दो लाख से ज़्यादा सर्चेज हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो इंटरेस्ट, अगर हमने कमला हैरिस के बारे में सर्च किया कि आप चाहते हो कि कमला हैरिस के बारे में कोई भी लेटेस्ट पोस्ट आए तो उसके बाद आप भी पोस्ट करें, या तो आपके पास कोई इंटरनल सोर्स से न्यूज़ आती हो तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि किस टाइप के सर्चेज में राइजिंग, मतलब क्या लोग सर्च कर रहे हैं, तो इस टाइप से भी आप कंटेंट बना सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको यूएस में काम करना है तो मैं आपको बताऊं यहाँ पे आप अलर्ट्स भी लगा सकते हो कि जो भी लोग लेटेस्ट सर्च करें उसका डेटा आपको यहाँ पे आपके ईमेल पे आ जाए। Notify me about trending searches, US में जो टॉप सर्चेज होते हैं like top daily searches trends, majority of daily searches trends या all daily search trends, once a week, once a, मतलब जो भी आपको फिल्टर लगाना है कैसे होते हैं उस हिसाब से आप यहाँ पे ले सकते हो। लाइक अगर आपको डेली चाहिए जो यूएस में सर्च होते हैं, Subscribe पे क्लिक कर दो। तो अब यहाँ पे यूएस में जो भी देखो सब्सक्रिप्शन एडेड, तो यूएस में जो भी सर्चेज होंगे तो उस हिसाब से आपको मेल आते रहेंगे और उस हिसाब से आप यहाँ पे अपने कंटेंट को बना सकते हो। तो अभी मैं यहाँ पे आपको ये बता रहा हूँ कि यहाँ पे जो कुछ मैंने तीन निशेस बताए, इन निशेस पे आपको हमेशा Traffic मिलेगा, रेवेन्यू मिलेगा और adsense से आप अच्छा रेवेन्यू यहाँ पे बना पाएंगे। इसके साथ साथ मैं एक और video बनाने वाला हूँ जल्दी अपने चैनल पे, जिसमें कि मैं और ऐसे निशेस के बारे में बताऊँगा जिसमें कि आपको कंटेंट भी नहीं लिखना है, ना ही कोई एसईओ ज़्यादा करना है, फिर भी आपको भर भर के Traffic आएगा। तो अगर आपको वो video चाहिए तो मुझे कमेंट में बताइए कि वो video आपको चाहिए और ये video कैसी लगी और इन जो मैंने Topics बनाए इन Topics में आपको क्या लगता है फ्यूचर स्कोप क्या होने वाला है। मेरे हिसाब से ये जो सर्चेज़ हैं ये हमेशा लोग सर्च करते रहेंगे और ये एवरग्रीन नीश है। ऐसा नहीं है कि बड़ी साइट्स हैं तो आप इनको बीट नहीं कर सकते। बहुत सारी ऐसी न्यूज़ होती हैं जिनमें बड़ी वेबसाइट्स कवर ही नहीं करती हैं, है ना। बहुत बड़ा यहाँ पे अनटच्ड मार्केट है जिसको आप गूगल ट्रेंडिंग सर्चेस की मदद से कवर करके बहुत अच्छा खासा Traffic अपनी वेबसाइट पे ले सकते हैं। और गाइस गूगल ट्रेंड्स एक ऐसा टूल है जहाँ से आप बहुत सारे Topics निकाल सकते हैं जो कि अनटच्ड हैं, अनकवर्ड हैं।
जो कि लोग सर्च करते हैं। आप अपने हिसाब से कुछ भी सर्च करिए, यहाँ पे आपको रिजल्ट आ जाएंगे। पहले तो मैं ट्रेंडिंग सर्चेज आपको दिखा रहा था। सपोज़ अगर आपको वैसे भी कोई चीज़ें सर्च करनी है, जैसे कि मैंने बताया, अगर यहाँ पे कोई इंडिपेंडेंट पर्सन के बारे में आप लिखना चाहते हैं, सपोज़ मैं यहाँ पे सलमान खान के बारे में लिखना चाहता हूँ, राइट, सलमान खान मैंने सर्च किया, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इनके बारे में क्या सर्चेज होते रहते हैं, ऊपर नीचे लोग क्या सर्च करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इनके सर्चेज थोड़े से बढ़ रहे हैं। अभी यहाँ पे अगर मैं सलमान खान को विकी कौशल से कंपेयर करूँ, इनके सर्चेज है ना, विकी कौशल या फिर जॉन अब्राहम की मूवी आ रही है तो जॉन अब्राहम, राइट, तो मैं यहाँ पे जॉन अब्राहम को सर्च करता हूँ। तो let's see कि किन के रिजल्ट ज़्यादा ट्रेंडिंग में है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो सलमान खान को ज़्यादा सर्च किया जा रहा है, जॉन अब्राहम का स्पाइक है, मतलब इनके बारे में भी स्पाइक ऊपर हो रहा है। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हो लोग और क्या सर्च करते हैं, रिलेटेड क्वेरीज जिनके बारे में कंटेंट में बूस्ट आ रहा है 950%। अब्राहम लिंकन असैसिनेशन, तो कुछ अलग ही आ गया है ना। तो हमने ये सर्च किया, ये यूनाइटेड स्टेट्स के मद्देनज़र, हाँ यूएस में सर्च किया, बट यूएस में भी लोग सर्च कर रहे हैं। अगर वहीं इसको मैं वही मैं बोलूँ, अगर इसको मैं वर्ल्ड वाइड कर देता हूँ, लेट्स सी वर्ल्ड वाइड क्या रिजल्ट हमको देख के यहाँ पे मिलते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो मेजरली ज़्यादातर सलमान खान के सर्चेज ज़्यादा होते हैं। यहाँ पे आपको और कीवर्ड्स मिल जाते हैं, लाइक आप यहाँ पे देख सकते हैं बिग बॉस 15 सलमान खान, लोगों ने फोर्टी थ्री, चार हज़ार तीन सौ परसेंट इसमें बूस्ट आया है। Salman Khan movie and TV shows, Salman Khan new movie 2021 है ना, अंतिम सलमान खान। तो यहाँ पे जॉन अब्राहम रिलेटेड जो और मूवी है जिसमें searches John Abraham and Emraan Hashmi movie, तो इस टाइप से एक कंटेंट आप यहाँ पे बना सकते हो। इन सब कंटेंट्स में वॉल्यूम मिलता है आपको, जो ट्रैफिक यहाँ पे भर भर के मिलता है। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि इन निशेज़ में काम कैसे करना है, कैसे कंटेंट निकालना है और क्या फ्यूचर यहाँ पे रहने वाला है, राइट। मैंने आपको एक आइडिया दे दिया, आई होप आप इस पे काम करेंगे और बहुत ही बेहतरीन ब्लॉग्स यहाँ पे क्रिएट करके सक्सेसफुल होंगे। सो गाइस आई होप आपने video देख ली होगी, video में आपने कुछ जाना, सीखा, समझा निशेस के बारे में। video अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप इस video को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe कर दीजिए, नीचे जो रेड कलर का बटन है उस पर क्लिक करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जो फ्यूचर में वीडियोस बनाऊँ उनके नोटिफिकेशन आप मिस ना करें। कोई भी क्वेश्चन है, video कैसी लगी, कोई भी सवाल सुझाव कुछ भी बोलना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपने क्वेश्चंस या फिर मुझसे जो भी आपको कहना है आप वहाँ पे लिख सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। और मैंने बताया कि Hostinger की जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जाके आप Hostinger से होस्टिंग परचेज कर सकते हैं और अपना जो बोनस है उसको क्लेम कर सकते हैं। और गाइस मैं आपको बताना चाहता हूँ blogging रिलेटेड चैनल पे बहुत सारी वीडियोस हैं, पूरी एक प्लेलिस्ट है, जाके आप उनको देख सकते हैं, blogging रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं। तो गाइज उसको भी मिस मत करिए, अगर आपने वीडियोस को नहीं देखा है तो जाके आप देख सकते हैं। इंटरव्यू सीरीज भी है, काफ़ी लोगों को पसंद आती है, तो वो भी आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। और मुझसे कनेक्ट होने के लिए आप सब मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मुझे डीएम कर सकते हैं, कोई भी क्वेरी है, क्वेश्चन है, मैं रिप्लाई करने की कोशिश करता हूँ। चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे अपने फ्यूचर वीडियोस में, तब तक आप यूं ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।
दिल्ली रहिए, गाजियाबाद रहिए, आबाद रहिए, जिंदाबाद रहिए। Take care, good bye.